रचन और गुजन की प्यार भरी नोगजों के एक बार फिर हमें देखने को मिलने वाली है क्योंकि जल्द ही इस अपने सुहाने लड़कपन के सीरिल का सीजन टू टीवी पर आ रहा है जो टीवी इंडस्ट्री के काफी पॉपलर कलाकार हैं और अब इस शो का हिस्सा बनते नजर आने वाले हैं तो कौन से हैं वो कलाकार जो इस शो के सीजन टू में नजर आने वाले हैं आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको उनहीं के बारे में बताने वाले हैं तो देर ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि कौन से हैं वो कलाकार पिछले सीजन में गुंजन का किरदार निभाने वाली आक्ट्रिस रूपल त्यागी इस शो का दुबारा से हिस्सा बनने जा रही है पिछले सीजन में इनके दोबारा निभाया गया गुंजन का चुल बुला और अपने जिंदगी खुल कर जीने वाली लड़की का किरदार दर्शको को काफी पसंद आया था इसलिए अब दर्शको के पसंद को देखते हुए इन्हें सीजन टू का भी हिस्सा बनाया जा रहा है और खबरे हैं कि सीजन टू में ये अपने गुंजन वाले किरदार में ही नजर आने वाली है मदबाला फेम आक्टर विवेन डिसेना भी इस शो के सीजन टू का हिस्सा बने जा रहे हैं खबरे हैं कि इन्हें रूपल के ऑपोजिट अंकित गेरा की जगे कास्ट किया गया है और इन्होंने भी इस शो में काम करने के लिए हामी भर दी है इस तरह अब इस शो में रूपल के साथ जोड़ी जमाते हुए ये दिखाई देने वाले हैं अभी कनफर्म नहीं है कि ये वाकई इस शो में काम करेंगी ये तो फिलहाल वक्त ही बताएगा टीवी के मोस्ट पॉपलर आक्टर रॉनिथ रॉइ भी इस अपने सुहाने लड़कपन के सीजन टू शो का हिस्सा बनने वाले हैं ये शो में एक एहम भूमिका निभाते नजर आने वाले हैं पर अभी तक ये नहीं किया गया है कि ये किस भूमिका में नजर आएगे ये तो जब शो आएगा तब ही पता चलेगा पर खबरे पक्क dissolते हैं कि ये शो में काम करने वाले हैं नम्बर फ्राइट, रुपाली गंगूली, जी हाँ, अनुपमा का किरदार निभाकर मिशूर हुनी अक्ट्रस रुपाली गंगूली भी इस शो के सीजन टू में नजर आने वाली है। खबरों की माने तो रुपाली गांगुली इस शो में रूपल और अदा की मम्मी का किरदार ने पाने वाली हैं जो बहुत ही समझदार और अपने बच्चों की सारी ख्वाइशे फूरी करती हैं इसी किरदार में अभिने 3 रुपाली गांगुली सीजन 2 में अपने अभिने से चार चांद लगाने वाली है तो दोस्तों आप इस शो के दूसरे सीजन में किस कलाकार को देखने के लिए बहुत एक्साइटेड है आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही टीवी इंडास्ट्री से जुड़ी ऐसी ही लेटस खबरों क जानने के लिए अब हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें